हेलो एब्रीवान वेल्कम बाइक टो मैं चैनल तो भी मैं आई वो पढले गाउं से होते हुए यहां पी खाड़ी हो देखिए और पीछे मोर्थी देशाई गाउं जो है विलेज उसके पीछे स्या करके यहां पर आये हैं तो यहां पी यह कर्मिका गेलेक्सी जो की आगासन और अन्य देखे तो यहां वाला यह पाटक को है यह वाला वालेख रहा है ग्हु ताहई को फैल मुवह यहां पे महरा फन नेक्स्ट टांट्स यह घए त्वाड़ा है नक्स्ट हेसै मोग ऑठ़री गाउं है परलडे गाउं आपने देखा कि जो देसाई क्रिक के पास मतलब मोठी देसाई के गाउं के पीछे जो क्रिक था वहां पर हम लोग गए थे तो वहां कैसे गए थे हो इस वीडियो में एक्सपिरिया मॉल सामने दिख रहा है और एक्सपिरिया मॉल से खिडकली टेंपल होते हुए आगे नियो एरिया में आपको मेराथन नेक्स्ट टाउन का भी टाउंसिफ है तो यह देखिए आगे यह फ्लाई ओबर जो पलाव का चल रहा है और डवलू डीएपसी का वह लेफ्ट साइड में थोड़ा सा काम कंस्ट्रक्शन स्लो ही है बारिस में उतना फास्ट नहीं था एक महीने अकर दो महीने पहले वीडियो क्ट हुआ हैам अब ढशेफियार मल है कि मोल के दोनों साइट दिखाने का कोशिफ कर रहे हैं ज़्यादा काम कुछ हुआ नहीं है तो नहीं कभी बनके तयार होगा, बहुत जपेड़े ट्रैफिक हो रहा है यह जो मेट्रों का काम चलू है इसकी वज़े से और भी ज्यादा अच्कल होने लगा है और यहां से नियरड़ा है तो अभी देषाई विलेज के तरफ जा रहा है हैंब गई हम लोग और दुसुरे साइड का फ्लाओर भी सेमी है जो आई थिंग बिल्डिंग के सामने एक महीना पहले जो बनाए थे उसके ज्यादा कुछ काम हुआ नहीं है यह जैसे ही रिवर क्रोस होते हैं तो रिवर रूट पार्क करके एक सोसाइटी है यह बहुत ही पुरानी सोसाइटी है इसका एक्स्टेंशन अभी नए टावर्स भी इसमें बने हैं इसमें अंदर गए थे हम लोग लेकिन उदर का वीडियो उस टाइम में बना नहीं पाए थे तो यहां से कुछ देर आगे जाने के बाद नियौन होस्पीटल मिलेगा और उससे फिर आगे जाके और राइट साइड में राइट साइड में राइट साइड में पड़ले गाओं के तरफ जाएंगे क्योंकि बहुत दिन से सोच रहते हैं यह जो रोड है कल्यान सील फटा इसके पैरलल में ही राइट साइड में बुलेट सीथरी पैकेज का काम चलू है सीथरी का इधर पे तो काम पाइलिंग वगेरा भी हो गया है आपको आगासन फाटक जो है ना आगासन करनिका गेलेक्सी और लोडा कासा बेला गोल्ड के रेलवे लाइन के इस साइड मतलब देशाई विलेव का कुछ पाट है यहां से राइट में देखियेद देशाई ना काव छल जाते और लेफ्ट साइड में खिड कली गाऊं है उसका भी खिड कली गाऊं और यहां पर साव एक क्रोमा का भिए खुला है खिडकली गाउ तो यहां रोड से तो नहीं दिखता है और राइट में अंदर गाउं के उस पार जाना पड़ेगा इसके लिए हम लोग अंदर जाने वाले हैं पढ़ ले गाउं के पीछे मोठी देसाई गाउं के पीछे है जो लेफटल है वह बिल्डिंग का नाम कॉस्मोस है इसमें बहुत सारे सॉपिंग सेंटर बहुत सारे दूकान नीचे में और इसके आगे वाला जो एलो कलर का लेफटल दिख रहा है इसिए में नियॉन हंस्पिटल का यह वोड़ भी दिख रहा है तो इस एरिया का हस्प है मतलब यहां पर जैसे एक वीडियो में बताई थी कि अच्छा होस्पीटल है अच्छा में और यहीं से देखिए राइट में जो ट्रक दिख रहा है ना अब राइट में यह पढ़ले गाउं के तरफ यह पहले रोड काफी खराब हुआ करता था लेकिन अब कॉंक्रीट रो सब्सक्राइब करने के बाद पूरा नहीं दिखाए थोड़ा फास्ट कर दिए क्योंकि हम लोग को जहां जाना है बुलेट ट्रेंड का काम चल वह उस एरिया में जाना है तो अब यह मोठी देशाई के तरफ बढ़ रहे है पढ़ले गाउं क्रोस कर गए हम लोग पूरा ए अनमान जी का मंदीर भी है तो सब क्रोस करते हुए आगे आने वाला है अनमान जी का मंदीर झाल आए देखिए यह ही लेप साइड में यह मोटी दर्साइगाउं का अनुमान मंदिर है क्या बोल रही थी होस्पिटल के बारे में मैं बोल रही थी कि वीडियो में बताई ना कि बेश्ट होस्पिटल उसके बारे में कमेंट आया कि नहीं सभसे होस्पिटल है से सबस्क्राइबर लोगों का तो देखिए लुटेरा तो अज़कल हर होस्पिटल में वही होता है उनका मन मानी पेसेंट का कहां चलता है जो लोग बोलते हैं वही तो सुनना पड़ता है तो ऐसा नहीं बोल सकते कि कौन सा अच्छा है कौन सा लुटेरा है यह हम नहीं बोल सकते पर आहां सबसे बेश्ट के तरफ जा रहा है खाड़ी के तरफ क्योंकि जो बुलेट ट्रेन का जो पाइलिंग स्टेशन तो वहां पर बैतावडे गाउं में उसका बहुत बार हम वीडियो दिखा चुके हैं लेकिन यहां से सील फाटा से करनिका गैलेक्सी और लोड़ा कासा बेला गोल्ड के बीच किसे जो क्रॉसिंग होगा उस इस अरिया से से दिखाएंगे तो यहां पर देखने जा रहा है कि कच इधर का काम प्यतुक्त आपको सब लोड़ा का सब देख रहा है उसके पिच्य वाल 1 पिछेवाला वाव बाइसिया बाइसिया वाव बाइसिया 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 देखिए सब यहां पर तबेले का दूद भी मिलता रहेगा तबेला भी एक दो दिखा और यहां पर जाएंगे तो एक लेफ्ट साइड में दो साइड में रोड डिवाइड होगे लेफ्ट साइड में एक समस्तान देखिए और यहां पर कुछ नौका भी रखा हुआ है चोटा सा साइद यहां पर बोटिंग वगएरा भी होता रहेगा और इस वहां से दिखिए गाओं का मतलब सीन देखिए कितना हरी आली और पेड़ पौधे यह मोठी देशाई गाओं का है तो क्रीक के तरफ से भीव ली पता नहीं इसके बारे में ज्यादा तो यहां से कुछ सोच रहा थे कि कासा बेला गोल्ड वगरा दिखे बुलेट ट्रेन क्योंकि इस खाड़ी के उस पर से ही पिलर चालू होना है लेकिन यहां से नहीं दिख रहा था तो आप दूसरे राइड शाइड वाले रोड में जाए लेकिन यही सब जो लेंड हरा वाला दिख रहा है जमीन इसी एरिया से बुलेट ट्रेन को गुजरना है यह जमीन देखने को मिला काली लेकिन यहां कुछ काम नहीं चलते हुए दिख रहा है अगला जो बुलेट ट्रेन का हम डालेंगे वो फिर से अगासन फाटक के तरफ जो पाइलिंग का काम सुरू हो गया है दो चार पाइल कॉंकेटिंग भी हो गया उसका दिखाने वाले हैं तो यह फिर से वही क्लिप देखिए एक कासा बेला गोल्ड है दोनों बीच में यह माई सीटी भी दिख रहा है जो लेप साइड में छोटा सा दिख रहा हो माई है और वहीं से जाना है दोनों के बीच से सीथ्री पेकेज है यहां पर कुछ दिखने को तो नहीं मिला लेकिन लेंड ही है अब हम लोग लोट रहे हैं लोटने के टाइम भी यह सब कुछ सीन है उसी गाउं का ही मोठी देशाई के तरफ लोट रहे हैं यह सामने महराथन ने वीडियो मेरे चैनल पर आने वाला है सेंपल फ्लैट वगेरा तो यह आने वाला है जो राइट साइड में जो फेंस मारा हुए देखिए यह मरातन रूबी करके टावर है इसका एक डाले भी थे वीडियो दूसरा और लोकेशन कैसे पहुंचना है वगरे डाल देंगे तो अब फिर से पढ़ ले गाओं के तरफ जाके और बाद में एक खिड कली टेंपल भी जाएंगे हम स्रावन है तो हमनों दर्सन करने तो उसका भी वीडियो जल्द आएगा थैंक्स वर वाचिंग फिर मिलते हैं लिए